प्रतिक जी आपको मैं कहना चाहता हूँ देश वासियों से के देश को 76 साल के करीब आजाद हुए हो गए पहली बार ऐसा हुआ है कि जो हम्मे से निकल करके आया है किसी राज कुमार किया पैदा नहीं हुए नरेंदर मोदी जी मैं आज ये कह सकता हूँ मैं उत्राखन देवभूमिस आता हूँ उत्राखन की पांचों सीटे बड़े मार्जन से भारती जंता पाड़ी जीत रही है और आने वाले दिनों में नरेंदर मोदी जी इस देश के तीसरी बार प्रधान मंतरी बनेंगे और एक ऐसा इतिहास बनेगा मैं आज बस मुसल्मानों से एक बात कहना चाहता हूँ जैसे वन्दे मातरम के ओपर ये अभी हमारे भाईयों ने वन्दे मातरम गया इसका अर्थ ये है कि आमाहम तेरी प्रिकर्मा करते हैं तुझे सलाम करते हैं जबाने यार मन तुर्की के मन तुर परेंदर मोदी जी ये चाहते हैं 140 करोन का सबना ये है हर चेहरे पर हर घर खुशाल हो हर चेहरे पर मुश्कान हो आमीन ये आखरी लाइन के लिए आमीन सुम्मा आमीन जी और उद्द्योग पतियों से चंदा लेकर के लोग रोज खाते रहें उसके ओपर भी पूछ लिए मै सवाल पूछा जाता है और बिकुल सवाल पूछा जाना चाहिए जवाब देंगे मैंने कहा कॉंग्रेस से भी पूछ लो चोदास करोन कैसे मिला ठीम सी से भी पूछ भी पूछ लो स्वादास करोन कैसे मिला ऑर बिंद्यकेजरी बहुछे-वाल से पुछो चौरान मैं जी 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 बच्चों की किसमें खाई थी कि कॉंग्रेस के साथ कभी गटभंदन नहीं करेंगे तो फिर अब क्यों कर रहे हैं तो कभी कभी चीज़े बदल बच्चों की जूट अरे बच्चे कुछ आदिम नहीं कहा जाता है छोड़िया आधा ये हमारे शो में तो नहीं बोला कि मुझे सब देवता तुल है सारे लोग जी अपनी बात देखिए मैं यूही नहीं कहरें कि पियार के जैसे विपक्ष काम कर रहा है अभी रिसेंटली संजे राओ जी ने उद्धव ठाकरे के मंच से औरंग जेब की तुलना मानिय हिंदू हिर्दय समराथ सनातनी हिर्दय समराथ विश्व में सबसे प्यारे प्रधान मंत्री जो माने गए हैं अभी तक उनके विशय मे प्रधान मंत्री जो सनातन का जंडा जो भारतियता का जंडा जो राश्व का जंडा पूरे विश्व में हरा रहे हैं उनको आप उनको तिरंगा इतना उचा है इतना उचा है कि उसको उठाने अगर आज वो अपने सीने में तिरंगा ले करके चलते होते तो किसी दूसरे जंडे को उड़े नहीं पता है कि तिरंगा केवल और केवल सरकारी भवनों पे फाराये जाता है पहले जाके थोड़ा पड़ जीग आराम से लेटा कप्ली वो बहके हुए नौजवान है जो भा जाते हैं तब क्यों नहीं बोलते हैं राइट बीजेपी का था जवाब एलेक्टोरल बॉंड पे कह रहे हैं कि इनके नेता भी कह रहे हैं कि वसूली हो रही थी अरे आपको भी बताना पड़ेगा आपने भी छे अजार जवाब नहीं सुटपाएंगे सुप्रीम कोर्ट के आपको बताना पड़ेगा कि 1400 करोण की हफ्ता वसूली कहां से की आमाधी बाड़ी देखे मैं भाजबा की तरह धरम जात की बात नहीं करूंगा मैं कुछ आंकड़ी बात करता हूं रोजगार की बात करी पिछले साथ साल के अंदर देश में लगू मजोले उद्योग 50% बं अप्लाई किया उन्में प्येजी के लोग थे सब्सक्राइब लोग तरह मेरा नाम शेक सिंग है मैं खुड डिफेंस हूं मैं यही कहना चाहता हूं कि पहले जब मैं अभी पोश्चेर जंबू में स्रीनेगर में तो जब कांग्रेश की सरकार हुआ करती थी आमी में आर्मी प्रमीशन लेना पड़ता था कि सर आगे हमें क्या करना है लेकिन बीजेपी के सरकार आई यही सिखाया है कि अगर आपके ऊपर एक फायर आता है तो आप उनके उपर इतना फायर करो कि गिंती भूल जाए इतना परदान मतिर में लिए में इतने सालों से देख रहा हुं रोज के में लिए कि अपने उस साथी जो हमारे आर्मी से मैं उनका सम्मान करता हूं लेकिन एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि कॉंग्रेस की सरकारों में फुल फलेज आपको नौकरी मिलती थी चार साल की अगनी वीरनी मिलती थी पार्ट टाइम और कॉंग्रेस के राज की बात है कि पाकिस्तान के दो टुकडे बंगला देश मना कर इंदरा गांधी नहीं किये यह कभी भूलना मत और इस देश की आर्मी को एर फोर्स को और नेवी को जितना स्ट्रेंसें कॉंग्रेस के राज में हुआ है वो शायदी किसी सरकार में हुआ हुआ है जी जनाव एली जी चोवाली साल के हो गया हुआ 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 है तो पत्रकार्टा में हमसे जब्लू जी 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 मैं आया बाया आया जी आर्मी का जो भीया बोले बहुत अच्छा बोले ए जी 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 जो किये है लेकिन आज एक जो उसमें गलती है पुरी ना युगा को बताना चाहता हूं अरे बहुत अच्छा किया है लेकिन आभी आर्मी वाले भाया को बहुत बताना चाहता हूं कि जो चार साल में अगर कोई आर्मी सहीद होती है तो उसको सहीद के दर्जा न अराम्द, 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 जी, बलो, वह भाया बोल रहे हैं कि चार साल में जो बंदा सहीद होगा, इसको सहीद का दर्जा नहीं मिलेगा, उनसे ये पूछिये, आपकी किसने कहा है कि सहीद का दर्जा नहीं मिलेगा, सीधा full and final list में लिखा गया है, मैं खु झाल झाल